तो जैम आता दी बक्तो जैसी कि हमने पिछली वीडियो में सारी इंफोर्मेशन दे दी थी कि आप टिली से कटर कैसे आ सकते हो अगर वोवली वीडियो किसे नहीं देखी तो जल्दी से जाके वोवली वीडियो देख लो क्योंकि इसमें हमने सारी इंफोर्मेशन दे दी तो एक बंदे को 5 कंबल ही मिलते हैं जिसका प्राइज होता है पांसोर फिस तो सुभा अगर आपको कंबल कांटर पर कंबल दे क्वापिस ले सकते हैं अप गुफा के दर्शन करना चाहते हो तो वहां पर 24 या खरताली गंटों की वेटिंग रहती ही रहती है अगर आप लोग भी गुरवजुन के दर्शन करना चाते हो तो जब हम लोग गए थे तो हम लोगों को पुरा एक दिन बेट करना बड़ा था तो अर्दुकुमारी से दो राफते निकलते हैं माता रानी के बवन को एक तो यह है जहां पर गुफा बनिया है इसको बोलते हैं नया रस्ता तो यह वाले रस्ते पे आप लोगों को कोई भी नहीं मिलेगा बहुत ही ज्यादा कम लोग ही मिलेंगे इसको हम लोग तारागोड मार्क भी बोलते हैं जिसकी चड़ाई की बहुत ही ज्यादा कम है तो यह तो हो गया नया रस्ते की बात अभी हम लोग करते हैं पुराने र मैं जाजेंगे जोант शूरू करते हैं तो हम लोगोने रास्ता लिया है जिसकों कि पुराना रस्ता भी बोलते Georgi वीडियो में हम लोग आपको बताएंगी क्या रिकार काहां से ले सकते हो रोपे कि इस वीदा क्या रोप और हेलिकॉप्टर आप कैसे बुख कर सकते हो चलिए यातरा को शुरू करते हैं जय मातादी तो सबसे पहले बात करते हैं बैटरी कार की तो आप बैटरी कार को ओनलाइन और ओफलाइन दोनों से बुक कर सकते हो जो कि अर्दकुमारी से बवन तक और बवन से अर्दकुमारी तक ही चलती है तो अब बात करते हैं हेलिकॉप्टर की तो हेलिकॉप्टर की आपको बुकिंग कट्रा से करवानी पड़ेगी तो जो कि आपको मावैशनो देवी पावन तक पचा देगा तो अभी बात करते हैं इसके फियर की तो एक तरफ का 19.00 रुपीस है और दोनों तरफ का 38.00 रुपी दिकत नाव हम लोग एक चीज तो पताना भूली गए तो आप बवन के अंदर कोई भी लेक्ट्रोनिक चीज नहीं लेके जा सकते हैं तो वह वहला सारा स्वान आप क्लोक रूम में जमा करवा सकते हो जो कि फ्री ओफ कोस्ट तो अब बात करते हैं बवन के अंदर दर्शन क करने के लिए आपको दो तीन गंडे तो लगी जाएंगे तो अगर आप बवन पर नाइट स्टे करना जाते हो तो यहां पर आपको तीन तर्म शाला मिल जाएगा और दूसरी तर्म शाला में आपको डॉर्मेंटरी की सुविदा भी मिल जाएगे तो जिसका की फियर है 120 या को वह सारे होल मिल जाएंगे वहां पर आप लोग नाइट स्टे कर सकते हो तो होल के साइट में या आपको कंबल भी मिल जाएंगे जो कि फ्री ओफ कोस्ट है तो हम लोगों ने भावन के दर्शन तो कर लिए तो अब बात करते हैं बैरोगाटी की तो बैरोगाटी बावन स हम लोगों फूर्बोर के दवारा बोजना लरे और वहुँ सारे रेस्टोरण देखने को मिल जाएगे हम लोग थोड़ी से आग जाएएगे तो ना ही शुराइड बोजना लरे मेरेगा और ना ही कोई रेस्टोरण जारे रही लेकिन ये 2 किलो मिटर का रास्ता एक दम सीधा है, ट्रेकिंग करने में बहुत मजाएगा, तो चलिए साथ में करते हैं, जैमाता लिए, ट्रेकिंग करते करते हम लोगों कोई रस्ता भी मिल जाएगा, अगर आप लोगों के सेहत बहुत ज़्यादा अच्छी है तो फिर ही सी बेरोगाटी पोश्चक थाई सबसे रहे हम लहा जिए ज़रूर दर्शन drilled दर्शन अरे नहीं होंवे एक लाइक जूर पारिना ऐक